आज हम लोग सीखेंगे कम पैसे में आसानी से I card बनाने के लिए। ये वीडियो पूरा देखें ताकि आपको I card कैसे बनवाना है और किस तरीके से काम करना है, कैसे I card photo data भेजना है, तो इन सब की सारी जानकारी आपको बहुत ही आसानी से मिल जाएगी और आप बहुत ही कम पैसे में, बहुत ही कम खर्चे में एम्प्लॉय का, student का, कोई भी ऑफिस का आईडी कार्ड घर बैठे बनवा सकते हैं। इसको मैं आज स्टेप बाय स्टेप बताने जा रहा हूं। तो आइए दोस्तों, इस वीडियो को पूरा देखें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो सबसे पहले I card घर बैठे बनाने के लिए हम लोग student का या किस एम्प्लॉय का I card बनवाना है, उनका डेटा आपके पास होना चाहिए। डेटा इन the sense जैसे कि उनका नाम, father's name, class, roll number, section, date of birth, mobile number, address, ये सारा डिटेल होना चाहिए और आप उससे एक पेपर पे लिख लें। और यदि उनका फोटो है आपके पास तो उस पेपर पे चिपका लें। कुछ लोग पिन कर देते हैं फोटो को, तो पिन नहीं करना है, पिन करने से प्रॉब्लम आती है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले इस तरीका का एक रिकॉर्ड आपको बनाना है और उसमें एक नंबर यूनिक रखना है, मतलब एक काउंटिंग नंबर रख लीजिए। जैसे एक से आप स्टार्ट कर सकते हैं कि एक दो तीन चार पाँच छः, तो दस एम्प्लॉय हैं तो दस तक नंबर जाएगा, सौ student हैं तो सौ तक नंबर जाएगा। तो इस तरीके से आप, लेकिन हाँ, ये नंबर को बड़ा लिखना है, मतलब जनरल जो लेटर होता है उससे दो गुना तीन गुना बड़ा लिखना है। यदि आपके पास ये फोटो नहीं है, पासपोर्ट फोटो नहीं है, तो आप इस तरीके से फोटो खिंचवा के मंगा सकते हैं। उस पेपर को पकड़ करके इस तरीके से फोटो खिंचवा लेंगे और आ, आप हमें ये फोटो भेज देंगे, ठीक है। व्हाट्सएप से चाहे ईमेल से, जिस भी माध्यम से आप भेजना चाहते हैं भेज सकते हैं। जैसे ही आप पहला स्टेप पूरा कर लेंगे, ये फोटो जो आप हाथ में लिया हुआ है इसका भी फोटो अलग से भेजना होगा, क्योंकि आप जब व्हाट्सएप करेंगे तो ये फोटो जो में जो छोटा छोटा लिखा हुआ है वो दिखाई नहीं देता है। तो इसके लिए जब आप इस पिक्चर को अलग से भेजेंगे तो इस नंबर की सहायता से हम इस डेटा को अपने सॉफ्टवेयर में इंटर कर सकते। तो हम आपको स्टेप टू में ले जाएंगे, जिसमें आपको इस तरीके का डिजाइन बना करके उनका जो है फोटो, उनका नेम, क्लास, सारा कुछ लगा करके आपके द्वारा पसंद किए गए डिजाइन में हम इस काम को कर देंगे, जिसमें आपको मेनली पिक्चर आईडी बड़ा बड़ा लिखा हुआ रहेगा, जिसके आधार पे आप इन सारे फोटो का नेम और सारा डिटेल सही है कि नहीं, फोटो सही लगा हुआ है कि नहीं, सारा कुछ चेक करके आप हमें यदि कोई गलती है तो वो इस तरीके से करके भेजेंगे। जैसे या लिटिल लर्निंग स्कूल का है तो आपको ऊपर में स्कूल का नाम लिख देना है और तीन या चार कॉलम बना लेना है, जिसमें सबसे पहला कॉलम होगा आईडी नंबर, उसके बाद करेक्शन वन और करेक्शन टू, करेक्शन थ्री भी आप कर सकते हैं यदि ज्यादा गल, गलती है किसी एक कार्ड में। तो आपको यही पिक्चर आईडी या आईडी है ना, यही नंबर यहाँ पर आईडी नंबर में लिखना है। और जो गलती है, जैसे मान लिया कि किस उस आईडी के फादर्स नेम में गलती है तो यहाँ फादर्स नेम इस तरीके से लिख देना है। डेट ऑफ बर्थ में भी गलती है तो इस तरीके से डेट ऑफ बर्थ फिर से लिख देना है, ताकि हम उस आईडी नंबर का फादर नेम और डेट ऑफ बर्थ मिला सकें। फिर अगला कोई आईडी का आईडी नंबर मिला जिसमें गलती है तो केवल गलत वाला लिखना है, जो सही है उसको बिल्कुल छोड़ देना है। जैसे ही आपको जो भी नाम नेम में गलती मिला तो नेम लिख दीजिए, ब्लड ग्रुप में गलती मिला तो ब्लड ग्रुप लिख दीजिए, है ना। जो आईडी नंबर है उसके सामने सामने जो भी करेक्शन है वो आपको लिखना होगा। जब आप लिख लेंगे, मान लिया कि किसी का फोटो गलत हो गया, मतलब फोटो एक, एक दूसरे से एक्सचेंज हो गया, आईडी नंबर यहाँ लिखना है और दूसरे का आईडी नंबर, मतलब दूसरा जो जिसका वो फोटो है, तो वो मान लिया कि इसमें फोटो है तो आपको जो है ये फोटो नंबर या आईडी नंबर लिख देना है यहाँ की तीन सौ उन्नीस में आप जो है चार सौ बत्तीस वाला फोटो लगा दीजिएगा तो ये तीन सौ उन्नीस वाला आईडी सही हो जाएगा। मान लिया चार सौ बत्तीस में कोई और है तो चार सौ बत्तीस में कोई और, इस तरीके से करके आप करवा सकते हैं। तो इस तरीके का एक लिस्ट आपको भेज देना होगा जिसका यूज करके हम लोग आईडी कार्ड को सुधार लें। उसके बाद आपको टेलीफोनिक बात के अनुसार से आपके द्वारा फीता सिलेक्ट जो किया गया होगा, जो होल्डर सिलेक्ट किया गया होगा, वो सारा चीज उसी के अनुसार से आपको बना करके भेज दिया जाएगा। भेजने से पहले आपको पेमेंट करना होगा, जो पेमेंट आप पेटीएम, भीम, गूगल पे या अकाउंट में भी डाल सकते हैं, यही नंबर का यूज करके nine three eight six nine seven zero double two nine. जैसे ही आपका पेमेंट आएगा कुरियर कर दिया जाएगा, या आप जैसे कहेंगे, आप बस से बोलेंगे बस से हम भेज देंगे, आप जो है बोलेंगे कि नहीं हमें कुरियर कर दीजिए हम कुरियर कर देंगे, या आप खुद लेने आना चाहते हैं आप खुद लेने आ सकते हैं। तो इस तरीके से आप जो है आईडी कार्ड आसानी से बना सकते हैं। तो कुछ हम आपको सैंपल भी यहाँ पर दिखा दे रहे हैं। आपके पास ये पहला सैंपल ये देखिए आया हुआ है। इस तरीके का जनरली student का आईडी कार्ड इसी तरीके से बनता है, ऐसा ही इसको पेस्टिंग कार्ड कहा जाता है, पीवीसी कार्ड, जिसमें जनरल डोरी लगा हुआ है और आपका ये आईडी कार्ड चिपकाया हुआ रहता है। अधिकांश I card ऐसा ही बनता है। इसी में एक दूसरा I card होता है जो थोड़ा सा छोटा होता है, स्मॉल साइज का होता है, जिसमें वही जनरल फीता और ये इस तरीके का पेस्टिंग किया हुआ आईडी कार्ड लगता है। इसी I card का चौड़ा में भी आता है, वो लंबा में था I card, ये चौड़ा में I card आएगा, है ना, जिसमें आप जो है इस तरीके का I card बनवा सकते हैं। फिर और देखिए इस तरीके का एम्प्लॉय I card, ये जो है आपका इसमें लैनियार्ड जो यूज किया गया है वो हाई क्वालिटी का लैनियार्ड है, साटन लैनियार्ड यानी फीता जिसको कहेंगे। इसमें हुक का भी इस्तेमाल किया गया है जिससे थोड़ी खूबसूरती बढ़ जाती है। लेकिन इसका एक डिमेरिट क्या है कि हुक लगाने से कार्ड जब सिंगल साइडेड होता है तो वो पलट जाता है अपने आप, जैसे चलते फिरते क्या होता है कि I card पलट जाता है, तो इसलिए हुक जो है नहीं लगाते हैं हम लोग जनरली student वाले में। आप कहेंगे तो आपको लगा दिया जाएगा, जिसका अलग से चार्जेस देना होगा। उसके बाद जो है देखिए इस तरीके का भी एक एम्प्लॉय आईडी कार्ड बना हुआ है, है ना। जैसे इस तरीके का कार्ड भी बना सकते हैं आप जो है फेयर वगैरह के लिए, या फिर कोई भी मीटिंग ऑर्गेनाइज करने जा रहे हैं, प्रोग्राम ऑर्गेनाइज करने जा रहे हैं, सेमिनार ऑर्गेनाइज करने जा रहे हैं, तो उसके लिए इस तरीके का I card भी बनता है। वन डे I card है, मतलब एक दिन के लिए कहीं यूज किया जाता है I card, तो उसके लिए ये आप बनवा सकते हैं। फिर इस तरीके से देखिए गवर्नमेंट सर्विस का भी I card जो है बनाया जाता है। यहाँ ए टी एम कार्ड इसमें लगा हुआ है, जिसमें आपका ट्रांसपेरेंट होल्डर, बैक साइड में भी इसका डिजाइनिंग होता है, है ना। तो इस तरीके का भी I card बनवा सकते हैं। ये सब बहुत सारा I card है, जैसा आप बनवाना चाहें तो आप जो है ये सब तरीके का I card बनवा सकते हैं। देखिए आपके सामने बहुत सारा I card हम रख रहे हैं, दिखा दे रहे हैं आपको। आप इसमें से जो भी चूज करना चाहें कर सकते हैं। देखिए ये होल्डर है, आपको होल्डर भी दिखा दे रहे हैं। ये जो चौड़ा में होल्डर है, ये जो है खड़ा में होल्डर है, इसमें दोनों साइड चिपकाया जा सकता है और सिंगल साइड का भी आता है। इस तरीके का प्रिविलेज कार्ड का डिजाइनिंग ये है योयो, जिसको कमर में लगाया जाता है, I card कमर में लग, लगा हुआ रहेगा, तो एम्प्लॉय के लिए ये बेस्ट होता है। ये हुक है, ये सिंपल I card देखिए, सिंपल I card जो एक दिन के लिए यूज किया जाता है वो इस तरीके का डिजाइनिंग करके आपको दे दिया जाएगा। आप उसमें खुद से नाम, फोटो वगैरह चिपका के डाल के student को या दे सकते। जो फॉर्म भर रहे हैं तो वो किसी भी पेज पे भर रहे हैं, या फिर आप मेरे द्वारा बनाए गए फॉर्म का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसमें आप आसानी से हर एक के लिए कॉलम बना हुआ रहेगा ताकि गलती की संभावना नहीं रहेगी। आप जो है इस फॉर्म का भी यूज कर सकते हैं, जिसमें student का नाम, mother name, father name, class, section, roll number, date of birth, blood group, permanent address, mobile number, ये सब सारा कुछ भर सकते हैं। फोटो भी यहाँ पर पेस्ट किया जा सकता है या फोटो का नंबर बड़ा सा जो लिखना है एक नंबर वो यहाँ पर लिख सकते हैं। तो इस तरीके से आपका जो है I card बहुत सारा अलग, ये मल्टी कलर फीता है, मल्टी कलर लैनियार्ड ये भी आप जो है यूज कर सकते हैं। यदि आप हाई क्वालिटी का I card बनवाना चाह रहे हैं तो मल्टी कलर लैनियार्ड का यूज करिए, जिसमें इस तरीके का लैनियार्ड आपको मिल जाएगा जिसमें मल्टी कलर प्रिंटिंग होगा। दोनों साइड इसमें प्रिंट रहता है लैनियार्ड में। कुछ I card है जिसका इस्तेमाल आप आसानी से कर सकते हैं। ये आपका प्रिविलेज कार्ड है, आप जो है अपने दुकान के लिए, शॉप के लिए, उसके प्रमोशन के लिए ये कार्ड बना सकते हैं, बनवा सकते हैं हमसे। इस टाइप का बहुत सारा होल्डर भी आता है अलग अलग क्वालिटी में। ये एल सी होल्डर थोड़ा हाई क्वालिटी का ये होल्डर है, इसमें डबल साइडेड पेस्टिंग किया जाता है। ये स्मॉल होल्डर है आपका, स्मॉल साइज का पार्थो होल्डर जिसको कहा जाता है। ये आप जो है student के लिए यूज किया जा सकता है। इतने कलर का आपको लैनियार्ड अवेलेबल होता है, तो इसमें से जो कलर आपके कंपनी को या लोगों को सूट करे वो आप चूज कर सकते हैं। जनरल लैनियार्ड में आपको इतने कलर का लैनियार्ड आपको मिल जाएगा। यहाँ पे ये सब तरीके का लैनियार्ड बन करके तैयार होता है, जिसमें अलग अलग टाइप का हुक और मटेरियल लगाया गया है, जिसको भी आप चूज करके आसानी से आप सेलेक्ट कर सकते हैं कि किस तरीके का लैनियार्ड आपको चाहिए। इस तरीके से आप आईडी कार्ड आप आसानी से घर में बना सकते हैं। जल्दी से ऑर्डर करें। यदि आप I card बनवाने के इच्छुक हैं तो जल्दी से हमें ऑर्डर करें, हमारे दिए गए नंबर पे फोन करें और हम आपको सैंपल सारा भेजेंगे और आपको आसानी से घर बैठे I card बनवा लेंगे। धन्यवाद।